हेलो एवरिवन वेलकम टो अटर 24 7 स्कूल आएम गोरवरा यूर मितमेटिक्स मेंटर आज की स्क्विक वीडियो में हम जानने वाले हैं बच्चों कि किसी भी डिफरेंचियल एक्वेशन को कैसे फॉर्म करें जब उसका जर्रल सॉलूशन दिया हुआ हो किसी भी डिफरेंचि सुoff you oy as whyisoaya Putting पर याइक क्वेशन दी गई है और मैं अपनी नोलेग मैठिकल नोलेज यह जानता हूँ यह मेरेको पता है सरकलर की मेशन आखिवेशन आरो डिफरेंट रिफरेंट इफरेंट पूbelsित करो डिफरेंट इफरेंट सरकल साथिंग वहन पूस लेक्ष 2 radius का circle आजाएगा 3 put करेंगे तो 3 radius का circle आजाएगा और इन सब का center 0 पर तो है क्योंकि इसको x minus 0 का whole square plus y minus 0 का whole square equal to r square देख सकते हैं यहां से पता चल रहा है मेरा कि center जो है 0 0 पर है ठीक है तो यह मेरे को पता चल रहा है family of circle को represent कर रहा है ठीक है family of circle जिन सब का center बिटा origin पर है अब इस family of circles की मेरे को चाहिए एक differential equation ठीक है differential equation लाने के लिए simply हम क्या करेंगे बिटा कि यह सब को satisfy कर रहा है x square plus y square equal to r square इसमें 1 की भी value आसकते 2 की भी value आसकते 3 की भी value आसकती है तो ऐसी differential equation निकालू जो हर member को satisfy करे हर member को satisfy करे तो मेरे को differential equation को free करना पड़ेगा r से free from r क्योंकि r की different different value है लग-लग member के लिए तो मतलब मेरे को क्या करना होता है removal of constant करना पड़ता है तो ये बात ध्यान रखना बच्चों अब कि जो आपका general solution में आपके पास constant है उनका करना है removal एक constant है one constant तो पिटा एक बार differentiation से काम चल जाएगा ठीक है differentiation करना एक बार अगर दो constant है ठीक है दो constant है तो पिटा differentiation करना पड़ेगा twice दो बार differentiation से काम चलेगा जैसे कि यही है x square plus y square equal to r square मैंने इसको x के respect में differentiate के x square का हो गया 2x plus y square का what 2y और फिर y का बिटा dy by dx r square r तो एक constant है उसका differentiation आएगा 0 यह आगया समझ आई मेरी बात कि 2x plus 2y dy by dx आगया आपका 0 यहां से इसको और ज्यादा तुम simplify करके भी लिख सकते हो कि 2y dy by dx equal to minus 2x 2 से 2 गयब कर दो dy by dx equal to minus x upon y यह आगया आपकी differential equation तो solution से differential equation पर arrive कर गए by removal of arbitrary constant एक और example से देख लेते हैं बिटा आपको बोल रहा है कि family of ellips जिसका foci x-axis पर है center origin पर है इसका differential equation निकाल के बताओ क्या होती है हमारी ellips की equation x square by a square foci x-axis पर है orbital origin पर center है तो y square by b square equal to 1 कितने arbitrary constant arbitrary constant सर्थ 2 कितनी बार differentiation करोगे सर्थ 2 बार करके देखो x square का किया तो 2x by a square u का u plus y square का किया तो 2y into dy by dx by b square u का u और 1 का किया तो यह आ गया 0 ठीक है पिटा अब इसको further अगर simplify करोगे तो क्या आएगा 2y by b square into dy by dx equal to minus 2x by a square 2 से 2 तो गया भो गया ठीक है x वाली टम को मैं इधर ले आता हूँ y upon x dy by dx equal to minus b square by a square यह आ गया अब इसका एक बार ओर differentiation करना है एक बार ओर differentiation करोगे तो y by x को u का u रख लो dy by dx का किया तो d2y by dx square plus dy by dx u का u रखना y by x का करना है तो पिटा x u का u y को किया तो dy by dx plus y u sorry minus आपका y u का u यहाँ पर आएगा minus ठीक है y u का u और x का किया तो one हो आपोन x square ठीक है equal into dy by dx तो चल ही रहा है इसके साथ में ठीक है पीटा और equal to यह तो constant है इनका differentiation आगया 0 आया अब इसको और simplify करके देख लो y by x d2y by dx square अब आगे क्या कर सकता हूं मैं इसको बताओ अब मैं क्या करूं इसको कि 1 by यह देखो क्या होगा यहाँ पर कि मेरा x by मैं कर रहा हूं x into dy by dx upon x square ठीक है और बिटा यह dy by dx तो चली रहा है minus y upon x square dy by dx equal to 0 ठीक है अब देखो इसमें क्या करो तूम अब simply बिटा y by x d2y by dx square यह क्या हो गया y by x d2y by dx square प्लस one upon x into dy by dx का square हो जाएगा dy by dx dy by dx minus y upon x square dy by dx equal to 0 ठीक बिटा इसको तुम और ज्यादा simplify x square से multiply कर दो x y d2y by dx square प्लस x dy by dx का whole square minus y dy by dx equal to 0 यह आ गया आपका answer बिटा बात क्लियर हुई बोलो एकदम simple बहुत बढ़िया तो यह आ गया तुमारा निकालना थैंक्यू बिटा जैहिंद जैभारत चलत